FIFA world cup qualifier round two के दो मुकाबले भारत के हो चुके हैं, जिसमें पहला Match भारत ने कुवैत के खिलाफ 1-0 से Match जीता था और दूसरा मुकाबला कल रात भारत कतर के खिलाफ 3-0 से हार गया। क्या अब भारत क्वालिफायर राउंड थ्री में क्वालिफाई कर पाएगा? ऐसा सवाल आप सबके मन में भी आ रहा होगा। तो इस वीडियो में मैं ये डाउट आपका क्लियर कर दूंगा और ये भी बताऊंगा कि अगले मैचेस कब खेले जाएंगे, इंडिया के लिए अगला Match कब होगा, कैसे क्वालिफाई कर पाएंगे, क्या-क्या अब सिचुएशंस कंडीशंस रहने वाली है। तो सबसे पहले जान लेते हैं पिछले मुकाबला जो कतर के खिलाफ भारत ने खेला। ये Match हमारे होम ग्राउंड भुवनेश्वर कालिंगा में खेला गया। होम ग्राउंड था, ऑडियंस का सपोर्ट बहुत ज्यादा था, लेकिन कहीं ना कहीं कतर काफी ज्यादा डोमिनेट करती हुई दिखाई दी। कतर ने पहले ही चार मिनट पर पहला गोल कर दिया, जिसमें भारत के ऊपर दबाव बनना शुरू हो गया। उसके बाद संदेश झिंगन जी को येलो कार्ड मिल गया। छोटी-छोटी गलतियों के कारण हम इस Match में पिछड़ते चले गए। फर्स्ट हाफ तक वन जीरो से हम पिछड़ रहे थे और भारत के लगभग एक से दो मौके फर्स्ट हाफ में ही मिस कर दिए थे इंडिया ने। काफी ज्यादा चांसेस मिले थे गोल करने के, लेकिन उनको हम कन्वर्ट नहीं कर पाए अच्छे तरीके से। लेकिन जैसे ही सेकंड हाफ आया, सेकंड हाफ पर कतर ने दो गोल दाग कर बढ़त तीन जीरो से बना ली थी। फिर हमारे सारे खिलाड़ी जो है वो थोड़ा डिमोटिवेट होते चले गए। इगोर स्टीमैक भी थोड़ा सा निराश नजर आए थे आखिरी समय में। लेकिन कहीं ना कहीं मैं कहना चाहूंगा, अगर शायद गुरप्रीत सिंह संधू होते तो हो सकता है हम एक और दो गोल कम खाते। क्या पता शायद टीम मोटिवेट रहती, गोल कम पड़ते तो टीम भी गोल करती। वो चीज़ें सारी अलग हो जाती अगर कुछ सिचुएशंस, कुछ चीज़ें अलग की जाती, टेस्टिंग ना करते अगर हमारे इगोर स्टीमैक। बट मे भी हो सकता है आने वाले कुछ मैचेस के लिए वो टेस्टिंग कर रहे हों, क्या पता वो जानते हों कतर के खिलाफ नहीं जीत पाएंगे तो कुछ चीज़ें ही आजमा ली जाएं। कुछ ना कुछ चीज़ें हो सकती हैं, जो भी हैं बढ़िया खेला, अच्छा Match देखा गया इंडिया की तरफ से। फिर बीच में सुनील छेत्री जी आखिरी कुछ समय में सब्स्टिट्यूट भी हो गए, संदेश झिंगन, सारे सब्स्टिट्यूट होते चले गए क्योंकि फिर Match वन साइडेड हो गया था। अब बात आती है कि भारत कतर से हार गया तो क्या अब हम अफगानिस्तान के खिलाफ जीतकर क्या क्वालिफाई कर जाएंगे? सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, ये राउंड टू चल रहे हैं, राउंड थ्री में सिर्फ टू टीम्स जाएंगी हर ग्रुप में से, और इंडिया के ग्रुप में है अफगानिस्तान, कतर और कुवैत। तो कुवैत को हमने हरा दिया, अब कतर से हम हार गए, और अफगानिस्तान से अब अगला मुकाबला भारत का खेला जाएगा 21 मार्च 2024 को। तो बाकी सभी जो टीमें हैं इस ग्रुप में, उन सबका Match जो होगा वो 21 मार्च को ही खेला जाएगा। ठीक है, अब रही बात क्या उसके बाद हम क्वालिफाई कर पाएंगे, तो मैं आपको बता देता हूं हर टीम के दो Match होने वाले हैं, एक होम एक अवे।
जैसे हमने कुवैत को अवे में हराया था, अब एक मैच हमारे होम में भी होगा कुवैत के खिलाफ, ठीक है। तो मतलब कि अभी इंडिया के दो मैच हुए हैं, चार मैच और बचे हैं, दो अफगानिस्तान से, एक कतर से, एक कुवैत से। अगर हम अपने बचे हुए इन चार मैच में दो मैच में अफगानिस्तान को हरा देते हैं तो हमें छह पॉइंट और मिलेंगे। तो तीन अभी हैं, छह यानी कि नौ पॉइंट हो जाएंगे। इसके बाद एक कतर और एक कुवैत, ठीक है। तो कतर से मान लो हम हार जाते हैं, मान लो, क्योंकि कंडीशंस कुछ भी हो सकती हैं, कतर से हार जाते हैं तो हमें कुवैत से जीतना ही पड़ेगा, ठीक है। और कुवैत से हम जीत जाते हैं तो हमारे टोटल अंक मतलब कि नौ पॉइंट और मिल जाएंगे, तो यानी कि बारह पॉइंट हमारे हो जाएंगे, ठीक है। और वहीं पर कुवैत, कुवैत के भी चार मैच बचे हैं, तो कुवैत के मैच अफगानिस्तान से एक बचा है, एक इंडिया से बचा है और दो कतर से बचे हैं उनके। तो अगर कुवैत अपने दोनों मैच कतर से हार जाती है तो भारत के चांसेस बन जाएंगे, साफ-साफ चांसेस बन जाएंगे। लेकिन बाय चांस अगर कुवैत ड्रॉ कर लेती है कतर से, तो भाई भारत को अफगानिस्तान और कुवैत से ज्यादा गोल से जीतना पड़ेगा, क्योंकि आखिरी में अगर पॉइंट सेम होंगे तो जो नेट रन रेट होता है ना, जो कि किसने ज्यादा गोल डिफरेंस से मैच जीता है वो क्वालिफाई करेगा, वो नंबर टू पर आएगा। तो हमें गोल डिफरेंस भी बेहतर करना पड़ेगा अफगानिस्तान के खिलाफ। पिछले मैच में, अ, कुवैत ने अफगानिस्तान को चार जीरो से हराया है, तो इंडिया जब अफगानिस्तान से खेलेगी तो हमें भी कम से कम चार या पांच गोल से अफगानिस्तान को हराना होगा, ठीक है। सऊदी अरेबिया में खेला जाएगा अफगानिस्तान का होम गेम, तो सऊदी अरेबिया में भी बहुत सारे इंडियंस होंगे, वहां पर सपोर्ट अच्छा मिलेगा हमारे इंडियन टीम को, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं हम अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई कतर के खिलाफ भी तो होम ग्राउंड में हमारा मैच था, लेकिन मैं बता दूं कतर की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, होम ग्राउंड में काफ़ी ज़्यादा ऑडियंस गई थी, हाउसफुल था, फुल सपोर्ट था, लेकिन जब टीम ही स्ट्रांग हो तो थोड़ा बहुत मुश्किल तो पड़ती है ना। हमें फीफा वर्ल्ड कप नहीं जीतना है, हम थर्ड राउंड के लिए भी क्वालिफाई कर जाएंगे तो दिल को तसल्ली मिलेगी और मन को खुशी, दिमाग को खुशी मिलेगी। तो यही होना चाहिए, बस भारत जो है आप बड़े आराम से क्वालिफाई कर जाए, तो यही है बस सिलसिला। अगर भारत लगभग बारह पॉइंट्स के साथ और अच्छे गोल्स के साथ स्टैंडिंग्स पर रहती है तो हम सेकंड नंबर पर फिनिश कर पाएंगे, क्योंकि इंडिया और कुवैत के बीच में ही होने वाली है बड़ी फाइट। तो I hope आपका ये डाउट खत्म हो गया होगा कि कैसे हम क्वालिफाई करने वाले हैं और क्या कंडीशंस होने वाली हैं। तो अभी चार मैच बचे हैं और बहुत लंबा समय है, ठीक है। ये दो हज़ार चौबीस पूरा चलेगा टू, मैचेस का सिलसिला और धीरे-धीरे चलता रहेगा, डोंट वरी। तो अभी बहुत लंबा सफर है। चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक करिए और इसी तरह से स्पोर्ट्स की अपडेट्स आप तक पहुंचाता रहूंगा। कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा, रिप्लाई आपको जरूर मिलेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।